हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कम खर्च में bag कैसे बनाया जाए। bag बनाने में सबसे ज़्यादा खर्च कपड़े का होता है, तो आज मैं कॉटन की जगह इस तरह के सिंथेटिक कपड़े का यूज़ कर रही हूँ। ये आसानी से 25 से 30 रुपये मीटर मार्केट में मिल जाता है। फोम की जगह हम इस तरह के पेस्टिंग पेपर का यूज़ करेंगे। यह थोड़ा सा पतला बुकरम की तरह ही होता है। इसको सूट के गले और सलवार की मोहरी बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो ये भी काफ़ी टिकाऊ होता है। जब इसको कपड़े के साथ रखकर आयरन करते हैं तो कपड़े के साथ चिपक जाता है और धोने के बाद भी ये ख़राब नहीं होता। लाइनिंग के लिए भी इस तरह का कपड़ा यूज़ करना चाहिए जिसकी कीमत कम से कम हो। तो ये ब्लाउज़ पीस का अस्तर वाला कपड़ा है। चलिए bag बनाते हैं। bag के लिए जो कपड़ा मैंने कट किया है उसकी लंबाई और चौड़ाई 16 इंच है। सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का मैंने दो पीस लिया है और फ्यूज़ पेपर को इसके नीचे रखकर मैंने इस तरह से आयरन कर लिया है। तो दोनों पीस रेडी हो गए हैं। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। यहाँ से 2.5 इंच पर हमें निशान लगाना है और ऊपर की तरफ भी 2.5 इंच पर निशान लगाएंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। लंबाई और चौड़ाई दोनों हमें ढाई इंच लेनी है, 2.5 इंच, और एक बॉक्स बना लेंगे। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके का बॉक्स बना लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। अब इन दोनों बॉक्स की कटिंग कर लेंगे। bag की लंबाई और चौड़ाई बराबर है तो आप किसी भी साइड से इस तरह का बॉक्स बनाकर कटिंग कर सकते हैं। पुरानी बेडशीट, साड़ी, दुपट्टे, सूट का कपड़ा या शर्ट या पैंट का कपड़ा, किसी भी कपड़े से आप bag बना सकते हैं। अगर आप कस्टमर के लिए bag बना रहे हैं तो उनका भी कपड़ा आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह bag बनाने का खर्च काफ़ी कम हो जाता है। लाइनिंग को भी मैंने सेम साइज़ में कट कर लिया है। अब bag में बाहर की साइड लगाने के लिए हम पॉकेट बनाएंगे जिसकी ऊंचाई 9 इंच है और इसकी चौड़ाई 16 इंच है। तो सबसे पहले किसी भी कपड़े के ऊपर इसे इस तरह से उल्टा रखना है और इसके ऊपर और नीचे इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद इसे सीधा करेंगे। अब इसे हम bag के ऊपर लगाएंगे। अब कोई भी एक पीस ले लीजिए और इसके ऊपर इस तरह से हमें रखना है। अब तीन साइड से इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। बीच में भी सिलाई लगा लेंगे जिससे दो पॉकेट बन जाएंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और दो पॉकेट बन गए हैं। हैंडल बनाने के लिए मैंने प्लेन कपड़ा लिया है, आप सेम कपड़े का भी बना सकते हैं। तो कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके दोनों किनारों पर सिलाई लगाकर बेल्ट बना लेंगे।
अब इस बेल्ट को लगाने के लिए साइड से हमें यहाँ से चार इंच पर निशान लगाना है और दूसरे साइड से भी साइड से चार इंच पर निशान लगाकर इस तरह से बेल्ट को रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों साइड हैंडल लग गए हैं। अब एक ज़िप हमें लेनी है। ज़िप का ये साइज़ लगभग सोलह सत्रह इंच का है। इस तरह की ज़िप सात या आठ रुपये में मिलती है, लेकिन जब आप पूरा पैकेट लेते हैं तो ये लगभग चार रुपये का पड़ता है। इसमें पचास करीब ज़िप होती है। तो आप अगर ज़्यादा मात्रा में bag बना रहे हैं तो पूरा पैकेट भी ले सकते हैं। तो ज़िप को कपड़े के ऊपर मैंने उल्टा रख दिया है और इसके ऊपर लाइनिंग वाला कपड़ा रखकर तीनों को एक साथ सिलाई कर लेंगे। तो देखिए अब ज़िप बीच में आ गई है। अब bag का जो दूसरा साइड है उसे भी ज़िप के ऊपर रखेंगे। लाइनिंग वाले कपड़े को नीचे रखेंगे। अब लाइनिंग वाले कपड़े को नीचे रखेंगे। सबसे नीचे लाइनिंग वाला कपड़ा है, उसके ऊपर ज़िप है और सबसे ऊपर bag वाले कपड़े को मैंने रखा है। अब इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए सिलाई लग गई है। अब लाइनिंग वाले कपड़े को एक साइड रखेंगे और bag वाले कपड़े को हम एक साइड रखेंगे इस तरह से। अब किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है। नीचे भी सिलाई लगाएंगे और साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। लाइनिंग वाले कपड़े में यहाँ पर थोड़ा सा खुला रखेंगे और बाकी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने वहाँ पर थोड़ा सा खुला रखा है। अब जो बॉक्स हमने कटिंग किया था उसके दोनों साइड को इस तरह से मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो चारों कोनों पर हमें इसी तरीके से मिलाते हुए सिलाई लगा लेनी है। अब मैंने सिलाई लगा ली है। तो जहाँ से हमने खुला रखा था वहाँ से bag को हम सीधा कर लेंगे। ज़िप को पहले से ही थोड़ा सा मैंने खोल लिया था। अब इसे हम सीधा कर लेंगे और कॉर्नर को अच्छी तरह से निकाल लेंगे। और जहाँ से खुला है वहाँ पर इसको सिलाई करके लाइनिंग को अंदर डालेंगे। अब गोलाई में सिलाई लगा लेंगे। यहाँ किनारे किनारे ज़िप के किनारे किनारे गोलाई में हमें एक बार सिलाई लगा लेनी है और ये bag बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए हमारा bag बन गया है, जिसमें बाहर की तरफ दो पॉकेट है। अगर इस तरह के मटेरियल को यूज़ करके आप bag बनाएंगे तो साठ से सत्तर रुपये में ये bag बनकर तैयार हो जाएगा और इसको आसानी से आप वन फिफ्टी में बेच सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।